नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही खास जानकारी देने वाला हूं और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपके फ़ोन का जो Mic है, जिसका इस्तेमाल सिर्फ हम बात करने के लिए करते हैं, दोस्तों इस Mic के साथ क्या बड़े-बड़े काम हो रहे हैं और क्या हमसे धोखा किया जा रहा है, इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि हमारी नई नई वीडियो लगातार आप तक पहुँचती रहे। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो का पूरा जरूर देखिए ताकि आप ठीक से समझ जाएं कि मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं। दोस्तों, आपको पता होगा कि हमारे फ़ोन के अंदर एक Mic होता है जिसका इस्तेमाल हम बातें करने के लिए करते हैं, यानी कि जब कोई कॉल आता है, जब हम कॉल को रिसीव करते हैं तो इसी Mic के थ्रू हमारी आवाज़ जो है वो दूसरे तक पहुंचती है। लेकिन कभी आपने सोचा है कि यही Mic हमारी बातों को Record करके, जी हाँ Record करके दूसरी एप्लीकेशन या दूसरी वेबसाइट, दूसरे सर्वर या दूसरी कंट्री तक भी भेज रहा है। दोस्तों, इसका मुख्य कारण हम खुद हैं। दोस्तों, हम तरह-तरह की एप्लीकेशनों को बहुत सारी Permission दे रखे होते हैं अपने फ़ोन के अंदर और वो हमारे Mic को यूज़ करके जो भी हम बातें कर रहे हैं, चाहे आप फ़ोन पर कर रहे हैं, चाहे आप बिना फ़ोन यूज़ किए हुए जो भी हम बातें करते हैं, वो सारी बातें हमारे Mic के थ्रू दूसरे सर्वर के पास जा रही होती हैं। और दोस्तों, आपको पता ही होगा कि हम अपने फ़ोन पर बहुत सारी बातें करते हैं, चाहे वो हमारी प्रॉपर्टी से रिलेटेड हो, चाहे हमारे बैंक बैलेंस से रिलेटेड हो, चाहे हमारी पढ़ाई लिखाई या हमारे सोशल या हमारी पॉलिटिक्स या हमारी राजनीति या हमारी गवर्नमेंट, बहुत सारे टॉपिक के ऊपर चर्चा हम करते हैं। तो दोस्तों, ये Mic के थ्रू जो है वो हमारी सारी बातों को Record किया जाता है और उसकी मॉनिटरिंग की जाती है। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको इससे बचने का यहाँ पर तरीका बताऊंगा और सबसे पहले आपको बताऊंगा कि वो क्या एक मेजर कारण है जिसकी वजह से आप अपने Mic को अपना ही जासूस बना रहे हैं। तो दोस्तों, सबसे देखिए मुख्य कारण क्या होता है, जब हम कोई प्ले स्टोर से एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पर हमसे Permission मांगी जाती है। तो बहुत सारी Permission जैसे कि आ, कुछ भी गैलरी की Permission मांगी जाती है, हमारी लोकेशन की Permission मांगी जाती है, तो उसी तरह से हमारे microphone की भी Permission वहाँ पर मांगी जाती है और हम गलती से वहाँ पर Permission दे देते हैं। तो अब दोस्तों, आपको करना क्या है, अपनी सेटिंग पर जाना है। दोस्तों, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि मैं यहाँ पर आपको जो चीज़ बता रहा हूँ वो ये बता रहा हूँ कि आपके फ़ोन से जो जासूसी या आपके जो डाटे को जो चुराया जा रहा है उसको आप किस तरह से रोक सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको अपने फ़ोन की सेटिंग पर जाना है और सेटिंग पर जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है एप्लीकेशन के ऊपर, ठीक है। और एप्लीकेशन के ऊपर जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा Permission का। अब Permission के ऑप्शन पे आप क्लिक कर दीजिए, ठीक है। और उसके बाद भी एक और Permission का ऑप्शन मिलेगा तो यहाँ पर भी आप क्लिक कर दीजिए। देखिए, यहाँ पर मैं आपको ये दिखा दूंगा कि जो मैं यहाँ पर कह रहा हूँ वो बिल्कुल ठीक है। दोस्तों देखिए, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है microphone का, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि 12 एप्लीकेशन को मैंने Permission दी हुई है, मतलब 33 एप्लीकेशन मेरे फ़ोन के अंदर और उसमें से मैंने 12 को microphone की Permission दी हुई है, यानी कि Mic की Permission दी हुई है कि वो मेरी आवाज़ को Record कर सकता है। अब यहाँ पर देखिए, मैं बहुत सारी जो मैं बीच-बीच में अपने फ़ोन के अंदर चेक करता रहता हूँ, लेकिन उसके बाद भी बहुत सारी एप्लीकेशनों को दोबारा से Permission मिल जाती है।
अब देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा मैसेजिंग का। तो दोस्तों मैसेजिंग पे यहाँ पर आपको एक ग्रीन टिक दिख रहा है, यानी कि इसको Mic की Permission मिली हुई है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैसेज को Mic की क्या ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों हम जब कई बार वॉइस मैसेज भी भेजते हैं तो वहाँ पर हमें Mic की ज़रूरत पड़ सकती है। तो देखिए यहाँ पर नीचे बहुत सारी एप्लीकेशन है, जैसे WhatsApp, तो WhatsApp को भी Mic की Permission मैंने दी हुई है। यूट्यूब पर भी हम कई बार Recording कर लेते हैं। तो इस तरह से बहुत सारी Permission यहाँ पर हमें देनी होती है। तो यहाँ पर देखिए अब जैसे बी सिक्स वन टू आपको दिख रहा है, तो एक कैमरा साइट है, एक कैमरा एप्लीकेशन है। अब मान लीजिए मैं इसको ऑन कर देता हूँ तो ये मेरे Phone की आवाज़ जो है, Mic जो है, उससे मेरी आवाज़ को Record करने लग जाएगा। तो दोस्तों ये मैं सारी ऑफ़ करके रखता हूँ, इसीलिए यहाँ पर आपको ये ऑफ़ दिख रही है। आपको अपने Phone के अंदर एप्लीकेशंस पर जाना है और वहाँ पर ये देखना है कि किस किस एप्लीकेशन को आपके Mic की ज़रूरत नहीं है। अगर नहीं है और फिर भी यहाँ पर आपने उसको Permission दी हुई है तो उसे आज ही ऑफ़ कर दीजिए, नहीं तो आप बहुत ही खतरे में पड़ सकते हैं। दोस्तों ये एक छोटी सी चीज़ है, लेकिन इसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा होता है। हमारे Mic से ये सारी एप्लीकेशन हमारी बोलने वाली सारी चीज़ों को Record कर रही हैं और लगातार दूसरे सर्वर और दूसरी कंट्रीज़ के पास भेज रही हैं। चाहे वो कुछ भी हमारी पर्सनल बातें हों, चाहे कुछ भी बातें हों, सारी बातें हमारी यहाँ पर Record की जा रही हैं। तो दोस्तों हमारे Phone का जो है छोटा सा जो Mic होता है, ये बहुत बड़ी जासूसी कर सकता है हमारे खिलाफ। तो दोस्तों आपको जागरूक करने के लिए मैंने वीडियो बनाई थी ताकि आप भी सचेत रह सके। तो आपको ये वीडियो अपने तक नहीं रखनी, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए ताकि वो भी इसके बारे में जान सके। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक भी कीजिए और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ये सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि हमारी नई नई लगातार वीडियो आप तक मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है। धन्यवाद।